Hi everyone, good evening to all of you. So welcome back to my YouTube channel. तो जहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, JKSSB Class-IV का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है, बहुत बार आपने जो ग्रीवेंसेस सेल से जो रिप्लाई है आया है उसके बारे में आपने सुना होगा, बहुत रिप्लाईज आपने रिसीव की होगी, बहुत सारी वीडियोस आपने देखी होगी। तो जो भी मैं बात करूँगा वो एविडेंस के बेसिस के ऊपर बात करूँगा, मैं ऐसे बात नहीं करता हूँ। जितनी भी, जितनी बार मैंने कोई अगर JKSSB Class-IV eligibility criteria की बात की तो वह मैंने किसी एविडेंस के बेसिस के ऊपर आपसे बात की है। तो जहाँ पे आज का जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि JKSSB का स्टैंड क्या है, तो बहुत सारे लोगों ने पूछा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो बहुत सारे लोगों ने JKSSB के चेयरमैन से बो-, पूछा कि सर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है क्या। तो आज का जो वीडियो है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक जो है कैंडिडेट जो है उन्होंने क्वेश्चन किया उनसे कि अगर हम ग्रेजुएट वाले एलिजिबल हम, अ, फॉर्म, अ, एग्ज़ाम वगैरह देते हैं, क्या हम एग्ज़ाम देने के बाद हमारे ऊपर कोई लीगल एक्शन होगा। तो इस सारे प्रोसेस के बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि चेयरमैन JKSSB के चेयरमैन का क्या रिप्लाई था उसके बेसिस के ऊपर, जब ये क्वेश्चंस किया गया तो ग्रीवेंसेस सेल से कौन सी उनको कौन सा रिप्लाई आया, तो इस रिप्लाई के बेसिस के ऊपर मैं आज आपसे बात करूंगा। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अ, जहां पे आप देख सकते हो applicant submitted in system and send to designated officer. तो जहां पे आप, अ, जहां पे आप सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूं, जहां पे जो है JKSSB chairman select, uh, service selection board selection will be prepared, इनका जो रिप्लाई आया है selection will be prepared as per recruitment rules, selection जो होगी एज पर रिक्रूटमेंट रूल से होगी, intent of the concerned administrative department and merit. ये आपको जहाँ से इस लाइन से क्लियर हो गया, जहाँ पे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। अब जहाँ पे मैं एप्लीकेंट का स्टैंड बताता हूँ कि एप्लीकेंट ने यहाँ पे क्या, उनको क्या बोला है। Please directly says graduate are eligible for class fourth और नॉट। जो जहाँ पे पहला इनका क्वेश्चन यही था कि क्या ग्रेजुएट एलिजिबल है या नहीं है। According to S R O nineteen ninety nine, sorry ninety nine, according to S R O ninety nine क्या ग्रेजुएट एलिजिबल है फॉर क्लास फोर्थ के लिए। So lots of graduate are already in job, please say yes और नो एलिजिबल और नॉट। तो जहाँ पे इनका यही सीधा क्वेश्चन था कि क्या वो एलिजिबल हैं या नहीं है। तो जहाँ पे जी एप्लीकेंट देख रहे हो, एप्लीकेंट का जहाँ पे जी रिसेंटली जो आज का रिप्लाई आया है उसके बारे में मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो जहाँ पे इन्होंने बोला कि क्या ग्रेजुएट एलिजिबल हैं क्लास फोर्थ के लिए according to S R O ninety nine, और लॉट्स ऑफ ग्रेजुएट जो हैं ऑलरेडी इन जॉब, तो प्लीज़ से येस और नो, हमें क्लियर करके बताओ कि एलिजिबल है या नहीं है। तो जहाँ पे आप देख सकते हो जहाँ पे इनको जो है इन्होंने काफ़ी बार जो पूछा है, तो जहाँ पे इनका जो JKSSB के चेयरमैन का रिप्लाई था वो लिखा था already replied number of times, मैंने आपको ऑलरेडी रिप्लाई कर दिया नंबर ऑफ टाइम। इसके अलावा जो उसको सेकंड रिस्पांस आया, जो आज का जो रिप्लाई था उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा। तो जहाँ पे आप देख सकते हो, तो जहाँ पे ये देख सकते हो इस लाइन में आप एप्लीकेंट का देख सकते हो, एप्लीकेंट की जो कोटेशन है उन्होंने क्या कहा है, whether we give exam for class fourth और not, I am a graduate, is there will be any problem, please clarify. तो इन्होंने जहाँ पे क्लियर किया कि अगर हम एग्ज़ाम के लिए जाते हैं या एग्ज़ाम हम देते हैं तो मैं ग्रेजुएट हूँ, क्या वहाँ पे मुझे कोई प्रॉब्लम होगी, तो इस चीज़ को क्लेरिफाई करो। तो जहाँ पे chairman JKSSB service selection board का जो रिप्लाई था वो आप देख सकते हो रिप्लाई, उन्होंने बोला कि it's, it is up to you, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, आगे आप एग्ज़ाम दोगे या नहीं दोगे ये आपके ऊपर निर्भर करता है। तो जहाँ पे एप्लीकेशन, एप्लीकेंट का जहाँ पे रिप्लाई था, इन्होंने दोबारा से इन्होंने पूछा any action taken by JKSSB, if we graduate give exam on base of twelfth can be disqualified for graduate level exam और नॉट, प्लीज़ क्लैरिफाई। तो जहाँ पे इन्होंने बोला कि अगर कोई JKSSB कोई एक्शन वगैरह लेती है, हम क्या है, हम ग्रेजुएट हैं, अगर हम एग्ज़ाम देते हैं ट्वेल्थ बेस के ऊपर, क्या हम डिस्क्वालीफाइड हो सकते हैं ग्रेजुएट लेवल एग्ज़ाम के लिए? क्लैरिफाई, एग्ज़ाम के लिए हम उसको डिस्क्वालीफाइड हो सकते हैं। तो जहाँ पे, जहाँ पे जो है फीडबैक जो है इन्होंने दोबारा से भेजी है, इसका मैं आपको रिप्लाई बता दूंगा जब भी कोई मुझे इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो जहाँ से सीधी सी बात क्लियर है जी, इन्होंने बोला एग्ज़ाम आप दे सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, it's depend, it, it is up to you. तो ये आप देख सकते हो इसमें अभी तक मुझे लगता है कोई स्टैंड क्लियर नहीं हुआ है, मगर ये कुछ बात जो है क्लियर होती दिख नहीं रही है। इन्होंने बोला कि ये आपके ऊपर निर्भर करता है, आप एग्ज़ाम दो जानो। तो जहाँ पे इन्होंने यही सीधी सी बात बोली कि हम ग्रेजुएट हैं, हम ट्वेल्थ बेस के ऊपर अगर कोई फॉर्म लगाते हैं क्या डिस्क्वालीफाइड कर सकती है JKSSB हमें दूसरे एग्जाम्स के लिए। तो ये था आज का हमारा वीडियो बनाने का मकसद। इस वीडियो का बनाने का मेरा मोटिव ये नहीं है कि मुझे आपसे व्यूज़ चाहिए, या मैं चाहता हूँ कि मुझे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। मेरा कहने का मतलब है जो भी मेरे पास लेटेस्ट अपडेट होती है, आप एक छोटा सा मेरा चैनल है, आप मुझे फॉलो करते हो, आप मेरे वीडियोस को देखते हो, तो मेरा कहने का मतलब है कि बहुत सारे लोग जो है सफ़र कर रहे हैं जिनको एक्चुअली में पता नहीं है, तो उन लोगों को नॉलेज, उन लोगों को, उन लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन पहुंचाना ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छी लगती तो मत कीजिए, बस सीधी सी बात है। तो बहुत, बहुत शुक्रिया आपका। तो लास्ट में मैं यही कहूँगा, जब भी कोई लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन मुझे मेरे पास आएगी मैं आपको डेफिनेटली प्रोवाइड करूँगा। Thank you watching this video. तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye friends, take care.